नमस्कार दोस्तों, हम लोग देख रहे हैं इक्कीस हज़ार GK के एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। इनसे बाहर आने का कुछ नहीं है। इक्कीस हज़ार क्वेश्चन किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, सरकारी टीचर बनना चाहते हो या SARAKARI JOB प्राप्त करना चाहते हैं तो इक्कीस हज़ार ये GK के क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। ये वीडियो का पार्ट टेंथ है। इसके पहले और भी वीडियो बना चुके हैं जो कि आपने नहीं देखे हैं तो उनको आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं हमारे चैनल के। वन लाइनर फॉर्म में सभी क्वेश्चन आंसर हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी इक्कीस हज़ार GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को देख लीजिए। और साथ ही में आपको बता दें, इस वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब बताकर आप जीत सकते हैं बहुत सारे इनाम, मोबाइल रिचार्ज, मोबाइल गिफ्ट आदि। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कुछ प्रमुख समाधि स्थल, कहाँ पर किस नेता, किस महान व्यक्ति की समाधि है, ये सब जानने वाले हैं इस वीडियो के अंतर्गत। तो एक साइड समाधि स्थल लिखा है और दूसरी तरफ लिखा है संबंधित व्यक्ति। तो राजघाट, राजघाट पर किसकी समाधि स्थल है? राजघाट महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट है शांतिवन। शांतिवन किसका समाधि स्थल है? शांतिवन जवाहरलाल नेहरू जी का समाधि स्थल है। शांतिवन जवाहरलाल नेहरू जी का समाधि स्थल है, जबकि राजघाट महात्मा गांधी जी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट विजय घाट। विजय घाट किसका समाधि स्थल है? विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री जी का समाधि स्थल है। वीरभूमि, वीरभूमि किसका समाधि स्थल है? वीरभूमि राजीव गांधी जी का समाधि स्थल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है महाप्रयाण, महाप्रयाण घाट। महाप्रयाण घाट ये किसका समाधि स्थल है? ये है राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का ये समाधि स्थल है महाप्रयाण। नेक्स्ट नारायण घाट। नारायण घाट, नारायण घाट किसका समाधि स्थल है? गुलजारी लाल नंदा। नारायण घाट गुलजारी लाल नंदा जी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट शांति सॉरी शक्ति स्थल। शक्ति स्थल, शक्ति स्थल किसका समाधि स्थल है? तो शक्ति स्थल इंदिरा गांधी जी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट अभय घाट। अभय घाट किसका समाधि स्थल है? मोरारजी देसाई। जी हाँ, अभय घाट मोरारजी देसाई जी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट किसान घाट। किसान घाट पर किसका समाधि स्थल है? किसान घाट चौधरी चरण सिंह का समाधि स्थल है। किसान घाट चौधरी चरण सिंह का समाधि स्थल है। नेक्स्ट है समता स्थल। समता स्थल पर किसका समाधि है? तो समता स्थल पर जगजीवन राम, जगजीवन राम का समाधि स्थल समता स्थल है। नेक्स्ट एकता स्थल। एकता स्थल किसका समाधि स्थल है?
ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह का समाधि स्थल एकता स्थल है। नेक्स्ट जानेंगे उदय भूमि। उदय भूमि किसका समाधि स्थल है? तो उदय भूमि समाधि स्थल है के आर नारायण। किसका? उदय भूमि के आर नारायण का समाधि स्थल है। नेक्स्ट कर्म भूमि। कर्म भूमि किसका समाधि स्थल है? तो कर्म भूमि समाधि स्थल है शंकर दयाल शर्मा। किसका? शंकर दयाल शर्मा जी का कर्मभूमि समाधि स्थल है। अब हम लोग इस इसी वीडियो में जान लेते हैं भारत के विश्व विरासत स्थल जो कि यूनेस्को सूची में शामिल किए गए हैं। तो भारत के विश्व विरासत स्थल यूनेस्को यूनेस्को सूची में शामिल किए गए हैं। तो आगरा का किला, आगरा का किला यूनेस्को सूची में शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। और आगरा का किला है कहाँ? उत्तर प्रदेश में है। अजंता की गुफाएं, अजंता की गुफाएं, तो अजंता की गुफाएं, अजंता की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किए गए थे यूनेस्को सूची में। ये महाराष्ट्र में हैं। तो अजंता की गुफाएं कहाँ हैं? महाराष्ट्र में। एलोरा की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी में भारत की विश्व विरासत विरासत स्थल है जो कि यूनेस्को सूची में शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। ये महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट ताजमहल, ताजमहल कब ताजमहल कब शामिल किया गया यूनेस्को सूची में? तो ताजमहल शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, ये भी उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट सूर्य मंदिर कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ चौरासी में। सूर्य मंदिर मंदिर उड़ीसा में है। नेक्स्ट महाबलीपुरम के स्मारक, महाबलीपुरम के स्मारक कब शामिल किए गए? उन्नीस सौ चौरासी में, ये तमिलनाडु में है। नेक्स्ट मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य ये कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ पचासी में, ये असम में है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम में है। नेक्स्ट काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य ये यूनेस्को सूची में शामिल किया गया उन्नीस सौ पचासी में, ये असम में है। काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य असम में है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी असम में है। नेक्स्ट केवलादेव, केवलादेव वन्यजीव अभ्यारण्य ये उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया और ये राजस्थान में है। Next Goa church, Goa church कब शामिल किया गया? गोवा चर्च को उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया और ये गोवा में है।
फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी कब शामिल किया गया? 1986 में शामिल किया गया और फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट, हम्पी के अवशेष, हम्पी के अवशेष कब शामिल किए गए? 1986 में और ये कर्नाटक में हैं। हम्पी के अवशेष कर्नाटक में हैं, इनको यूनेस्को सूची में 1986 में शामिल किया गया। नेक्स्ट, खजुराहो के मंदिर, खजुराहो के मंदिर 1986 में शामिल किए गए थे, मध्य प्रदेश में हैं। एलिफेंटा गुफाएं, एलिफेंटा गुफाएं 1987 में शामिल की गई थी और ये महाराष्ट्र में हैं। नेक्स्ट, चोल मंदिर, चोल मंदिर यूनेस्को सूची में उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया और ये तमिलनाडु में है। नेक्स्ट, पटकल के स्मारक, पटडक्कल के स्मारक ये 1987 में शामिल किए गए, ये कर्नाटक में हैं। नेक्स्ट, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान ये 1987 में शामिल किए गए, ये पश्चिम बंगाल में हैं। नेक्स्ट, नंदा देवी और फूलों की घाटी, नंदा देवी और फूलों की घाटी ये नंदा देवी शामिल किया गया था 1988 में और फूलों की घाटी ये 2005 में शामिल किया गया और नंदा देवी तथा फूलों की घाटी ये दोनों उत्तराखंड में हैं। नेक्स्ट, सांची का स्तूप, सांची का स्तूप उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया और ये मध्य प्रदेश में है। सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में है, इसको यूनेस्को सूची में उन्नीस सौ नवासी में शामिल किया गया। नेक्स्ट, हुमायूं का मकबरा, हुमायूं का मकबरा उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया था और ये दिल्ली में है। नेक्स्ट, कुतुब मीनार, कुतुब मीनार को उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया और यह भी दिल्ली में है। तो कुतुब मीनार को यूनेस्को सूची में उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया और ये दिल्ली में है। नेक्स्ट, दार्जिलिंग, नीलगिरी, कालका शिमला RAILWAY, तो दार्जिलिंग को 1999 में शामिल किया गया, नीलगिरी को 2005 में और कालका शिमला RAILWAY 2008 में शामिल किया गया। ये सब पश्चिम बंगाल में, सॉरी दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल, नीलगिरी तमिलनाडु और कालका शिमला RAILWAY ये हिमाचल प्रदेश में हैं। नेक्स्ट, महाबोधि मंदिर बोध गया, महाबोधि मंदिर इसको 2002 में शामिल किया गया और ये बिहार में है। नेक्स्ट, भीमबेटका, भीमबेटका की गुफाएं, भीमबेटका की गुफाएं 2003 में शामिल की गई और ये मध्य प्रदेश में हैं। Next, Champaner Pavagadh park, Champaner Pavagadh park ये 2004 में शामिल किया गया और ये गुजरात में है। तो चंपानेर पावागढ़ पार्क 2004 में यूनेस्को सूची में शामिल किया गया और ये गुजरात में है। नेक्स्ट, छत्रपति छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, इसको शामिल किया गया था 2004 में और ये महाराष्ट्र में है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल को 2004 में शामिल किया गया और यह महाराष्ट्र में है। लाल किला, लाल किला 2007 में शामिल किया गया और यह दिल्ली में है। जंतर मंतर जयपुर, जंतर मंतर जयपुर वाला 2010 में शामिल किया गया और ये राजस्थान में है। नेक्स्ट पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट को 2012 में शामिल किया गया और ये महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल में है। नेक्स्ट देखते हैं राजस्थान के पहाड़ी किले, राजस्थान के पहाड़ी किले, राजस्थान के पहाड़ी किले जो कि चित्तौड़, कुंभलगढ़, रणथंभौर, गगनो गगरौन, अम्बेर, जैसलमेर, ये सब 2013 में शामिल किए गए और ये राजस्थान में हैं, राजस्थान के पहाड़ी किले हैं ये। नेक्स्ट रानी की बाव, रानी की बाव और the great Himalayan national park, Rani ki Vav और the great Himalayan national park, इनको 2014 में शामिल किया गया और ये गुजरात और हिमाचल प्रदेश में है। रानी की वाव गुजरात में है, the great Himalayan national park ये हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट देखेंगे Kanchenjunga national park, capital complex, Nalanda विश्वविद्यालय, ये सब 2016 में शामिल किए गए थे। Kanchenjunga national park, capital complex और नालंदा विश्वविद्यालय 2016 में यूनेस्को सूची में शामिल किए गए और ये कंचनजंगा जो नेशनल पार्क है वो सिक्किम में है और कैपिटल कॉम्प्लेक्स ये चंडीगढ़ में है और नालंदा विश्वविद्यालय ये बिहार में है। चलिए नेक्स्ट और जान लेते हैं अहमदाबाद का ऐतिहासिक शहर, अहमदाबाद का ऐतिहासिक शहर ये यूनेस्को सूची में 2017 में शामिल किया गया और ये गुजरात में है। Next Victorian Gothic art deco, Victorian Gothic art deco यह 2018 में शामिल किया गया और यह महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट देखेंगे जयपुर शहर, जयपुर शहर को यूनेस्को सूची में शामिल किया गया और यह 2019 में शामिल किया गया और यह जयपुर शहर राजस्थान में है। तो आज इस वीडियो में हम लोगों ने देखे यूनेस्को सूची में भारत के विश्व विरासत स्थल। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे भारत के शास्त्रीय नृत्य। क्या देखेंगे? भारत के शास्त्रीय नृत्य। तो उसको देखने के लिए, उसको सीखने के लिए और उसको याद करने के लिए आप हमारे वीडियो को, नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखें। अब वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका जवाब आपको देना है और आप यदि सही जवाब देते हैं तो आप जीत सकते हैं मोबाइल रिचार्ज, मोबाइल्स और भी ढेर सारे गिफ्ट। तो चलिए आपके लिए ये रहा सवाल।
क्वेश्चन है आपके लिए, जल मंदिर कहाँ है? जल मंदिर कहाँ है? ऑप्शन है राजस्थान, बिहार, उड़ीसा, तमिलनाडु। इसमें से आपको आंसर देना है जल मंदिर कहाँ है। तो यदि आप सही जवाब देते हैं तो आप जीत सकते हैं मोबाइल रिचार्ज और भी बहुत सारे गिफ्ट। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।